मेरे साथ इस वक्त मौजूद है पंडित हेमंत गुरु जी। गुरु जी, सबसे पहले आप अभी कल्पना एक युवा सोच के कार्यक्रम में आए, इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे अपने शब्दों में?
नमस्कार एंड ओम शांति, ओम नमः शिवाय। मैं अभिकल्पना में कल्चरल प्रेसिडेंट हूँ और हमारा एक ही मुद्दा है इस संस्था को कि गरीब बच्चों को प्रमोट करना है, चाहे वो स्टडी से रिलेटेड हो, चाहे आर्टिस्ट हो, चाहे किसी भी फील्ड से हो। हम उन लोगों को, उन बच्चों को ढूंढते हैं जो फाइनेंशियली जिनको बहुत सारी प्रॉब्लम हैं। तो हमारा मुद्दा यही है कि हम उन बच्चों को प्रमोट करें ज़्यादा से ज़्यादा।
गुरु जी, किस किस तरह की आप एक्टिविटीज़ अभी आप करा रहे हैं? जिस तरह से मैंने मंच पे सुना कि आपने तमाम तरह की एक्टिविटीज़ के बारे में बताया, तो वो आप हमारे दर्शकों को हमारे चैनल के माध्यम से बताएं।
जैसे हमारी कल, मैं अभी कल्पना में कल्चर प्रेसिडेंट हूँ, तो मैंने एक ही चीज़ उन्होंने, मैंने उनको ये बोला है कि स्टडी के पीछे नहीं, अगर हम हमें कोई कलाकार मिलता है या हमारे फैशन डिज़ाइनिंग में मिलता है या हमें योगा से रिलेटेड कोई मिलता है या कल्चरल प्रोग्राम से कोई भी रिलेटेड मिलता है, तो हमें उन सबको लेके, उन बच्चों को लेके, उनका टैलेंट देख के उनको आगे बढ़ाना है। तो मेरा सिर्फ, हमारा अभिकल्पना का सिर्फ स्टडी से रिलेटेड नहीं है, एजुकेशन से रिलेटेड नहीं है। एजुकेशन में जो भी चीज़ लर्निंग में आती है उन सब चीज़ों से हमारा कि हम उन बच्चों को हर चीज़ में आगे बढ़ाएं।
अभी कल्पना से अगर मैं हटकर बात करूँ तो आपकी क्या-क्या अचीवमेंट्स रही हैं अभी तक? आपने, जैसे मैंने आप पहले भी पूछा था कि आपने मन से बोला कि तमाम तरह की अचीवमेंट्स आपकी हैं, फेसबुक के बारे में भी आपने बताया, आपने बताया फैशन डिज़ाइनर है, आपने इस ये जो है खुद इसको खुद स्टिच किया है, तो इसके बारे में आप थोड़ा सा बताएं कि बहुत ही सुंदर तरीके से स्टिच किया और बनाना और ये तमाम तरह की एक्टिविटीज़ में आप शामिल हैं।
स्टिच किया है। मैंने, अगर मैं अपनी संघर्ष की बात करूं तो मैंने बहुत कुछ सीखा है। मैंने, मेरा संदेश यही है कि किसी भी एक चीज़ को सीख के आप स्टॉप मत हो जाना, हर चीज़ सीखो। कि कम से कम मैंने जब स्टडी करी तो मैं डांस सीखता था, डांस के साथ साथ जब मैं मेकअप, मेकअप का भी सीखा, क्योंकि मैंने सोचा जब डांस भी किसी एक उम्र तक होती है तो मैंने सोचा क्यों ना मेकअप का पार्लर खोल लिया जाए। जब मेकअप सीखता था तो सोचता था कि अगर मेकअप नहीं चला तो कम से कम स्टिच तो करूँ, तो मैंने सिलाई भी सीखी। मेरा ये सब सीखने का एक ही मुद्दा है, मैं लोगों को भी यही कहना चाहता हूँ, किसी एक चीज़ को सीख के मत बैठो, हर चीज़ सीखो, कब ज़िंदगी में क्या काम आ जाए कुछ पता नहीं। तो मैं इसलिए सबको अपना अनुभव सबको इसलिए सुनाता हूँ ताकि वो बच्चे लोग भी जो एक दो चीज़ सीख के बैठ गए हैं, वो लोग एक दो चीज़ ना सीखें, हर चीज़ सीखें, समय निकालें, हर चीज़ को सीख के रखें, कब क्या आपके ज़िंदगी में काम आ जाए आप कुछ नहीं पता।
जैसे आपने कहा था कि आप फेस रीडर भी है, तो क्या ऐसा भी होता है कभी आप बच्चे को देखकर उसके टैल बच्चे को देखते ही उसके फेस को रीड करके पहचान लेते हैं कि इस बच्चे में तो इतना टैलेंट है, ये तो कल का यो नेता ही बनेगा, ये तो आगे बढ़ेगा?
फेस रीडिंग की जैसे जब सबको पता है फेस रीडिंग, लेकिन बच्चों को मैं डायरेक्टली कभी ये नहीं बोलता कि तुम ये बन जाओगे, बट मैं सबसे ज़्यादा फेस रीडिंग उन जब स्टूडेंट्स मेरे पास आते हैं मैं उनकी फेस रीडिंग करता हूँ, तो उस फेस रीडिंग में मैं ये देखता हूँ कि ये बच्चा जब तक ये हमारा स्टूडेंट है तो क्या ये स्टूडेंट बन के रहेगा या ये आधे समय तक सीखने आया है और आगे जाके भूल जाएगा।
तब तक फेस रीडिंग से मैं फेस रीडिंग करके मैं ये पता लगा लेता हूँ कि ये बच्चा किसी और गलत वे में तो नहीं जा रहा, गलत वे में ना जाए इस वजह से मैं फेस रीडिंग करता हूँ और उनको पहले से ही एडवांस में उनको वो गलत रास्ते में जाने से रोक लेता हूँ। तो मेरा मुद्दा यही रहता है फेस रीडिंग का कि जब मैं कोई भी बच्चा मेरे पास नया आता है, किसी भी फील्ड का आता है, मैं फेस रीडिंग करता हूँ और उस बच्चे का पता लगाता हूँ कि वो बच्चा किस फील्ड में जाना चाहता है, नहीं जाना चाहता है और गलत संगत में तो नहीं जा रहा है। तो उन सब चीज़ों से मैं बचाव करता हूँ और उस चीज़ का ये फ़ायदा होता है कि वो बच्चा हर फील्ड में मेरा काफ़ी आगे तक, काफ़ी हर फील्ड में जा रहे हैं।
फेसबुक को लेकर भी आपने कहा था कि फेसबुक पर भी, फेसबुक में भी आपने एक अलग ही नाम कमाया, खिताब आपके नाम था, तो उसके बारे में आप बताएं किस तरह का खिताब था, क्यों दिया गया था और वो मिलने के बाद आपको कैसा फील हुआ, किस तरह की खुशी थी आप उस वक्त?
फेसबुक में लोग सेल्फी डालते हैं, सब कुछ डालते हैं। आज से पाँच छः साल, मेरा दो हज़ार सोलह फोर्टीन फिफ्टीन में मेरे पास लेटर आया कि आपको फेसबुक से आपको लकी विनर, सिक्स विनर बनाया गया है। मेरे को विश्वास नहीं हुआ, फिर वहाँ से यूएसए से कॉल आया कि आपको फेसबुक में आपको बेस्ट स्टेटस डालने का एंड फेसबुक को बढ़ावा देने का, बढ़ावा कैसे देते हैं। फेसबुक वालों ने हमें ये स्पेशली बोला कि आपने कभी भी कोई भी ऐसा स्टेटस नहीं डाला, आपने जॉन नॉलेज देने वाली स्टेटस डाला, लो जितने भी आपने अवार्ड लिए, जितना भी आपने काम किया है वो आपने डाला। तो हमें पहली बार कोई ऐसा इंसान मिला इंडिया में जो अपने काम को और जो आप वो अच्छा काम करता है, सोशल वर्क करता है, उसी को ही वो फेसबुक में प्रमोट करता है। तो उस वजह से उन्होंने कहा कि आपकी प्रोफाइल कोई भी खोलेगा तो किसी को कुछ सीखने को मिलेगा। तो इस वजह से उन्होंने मुझे सिक्स्थ एशिया में सिक्स्थ विनर मुझे फेसबुक में मिला। मेरी फेसबुक आईडी में आप लोग अगर जाएंगे पंडित हेमंत गुरु महाराज से, तो आप उसमें देखेंगे कि उसमें मैंने अपना टाइटल पूरा डाला हुआ है फेसबुक का, जो हमें सिक्स एशिया में सिक्स्थ विनर मेरे को मिला। तो मैं बहुत खुश समझता हूँ कि लोगों को भी मैं सबको ये कहना चाहता हूँ, फेसबुक ये बहुत अच्छा एक वेबसाइट है, एक ऐप है, उसमें आप अपनी सेल्फीज़ ना डालें। आप ज़िंदगी में जो भी काम करते हैं, रोज़ जो भी आपको सम्मान मिलता है वो सब आप उसमें डालें, ताकि आपका स्टेटस देख के बाहर के कंट्री वालों को प्राउड हो कि ये इंडियन है और इंडियन होने के बावजूद इसने अपना सारा प्रोफाइल उसमें सजाया है। तो कोई गलत चीज़ ना डालें, अच्छा अपना जितना रोज़ का काम है, आपकी समाज सेवा का काम है, जो भी आपका अवार्ड मिलता है आप सब उसको डालें।
एक आखिरी सवाल बहुत छोटा सा, इतनी सारी चीज़ों को आप किस तरह से संजो कर रखते हैं, कैसे टाइम निकाल पाते हैं?
मैं बहुत बिज़ी रहता हूँ, मैं इधर उधर जाता हूँ, समाज गरीब बच्चों को देखता हूँ। मैं उत्तराखंड में मेरे अभी चार स्कूल हैं, Ayush music and dance academy. उसके बावजूद मैं दिल्ली आता हूँ, दिल्ली में कुछ अवार्ड फंक्शंस में भाग लेता हूँ। उस अवार्ड फंक्शन में सबसे पहले मैं पार्टी वालों को यही बोलता हूँ, मैं तभी आऊँगा सम्मान लेने जब जब किसी कलाकार को, किसी एजुकेशन बच्चे को आप स्टेज देंगे, स्टेज प्रमोट करेंगे, तभी मैं आपके प्रोग्राम में आऊँगा। ऐसा कहने से मेरा भी सम्मान वहाँ होता है और उन बच्चों का भी सम्मान होता है जिनको कभी स्टेज नहीं मिलता। तो मेरा हर जगह यही उद्देश्य रहता है कि हर बच्चे को स्टेज मिले, प्रोफेशनल्स को ना दे के आप उन बच्चों को दो जो रात दिन मेहनत करते हैं। तो मेरा मुद्दा ही यही है, गरीब बच्चों को मैं ऐसे प्रमोट करता हूँ कि मुझे बुलाओगे तो उन बच्चों को भी बुलाओ मेरे साथ जिनको मैं तैयार करता हूँ और जिनको मैं चाहता हूँ कि ऊपर से ऊपर आसमान की ऊंचाइयों को छुएँ।
जी। बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो बिल्कुल ये थे पंडित हेमंत जी। तरह का संदेश जो है वो देश के युवाओं को, नौजवानों को दिया है कि किस तरह से वो भविष्य में आगे बढ़ सकते हैं। और पंडित हेमंत का यहाँ पे सीधे तौर पर यही कहना था कि वो इस तरह के बच्चों को प्रमोट करना चाहते हैं जो दिन रात मेहनत करते हैं, क्योंकि जो बच्चे पहले से ही आगे बढ़ने लायक होते हैं, जिनका परिवार सक्षम होता है, उनको आगे बढ़ाने के लिए तमाम तरह के लोग आगे आ जाते हैं। लेकिन इनका मानना यह है कि जो बच्चे आगे नहीं बढ़ पाते हैं उन बच्चों को एक स्टेज देना, एक मंच देना एक मुख्य उद्देश्य है। कैमरा पर्सन जिशान के साथ मैं चेतना चौधरी, Nationlive दिल्ली।